अब चुनाओ महाराश्ट में आया है नए नए प्रकार की इल्लुजन पवार साब खड़ा कर रहे हैं मैं आज पवार साब को कहने आया हूं हमारे देवेंद्र जी दादा सिंदे जी अजीत दादा सिंदे जी ये सब जवाब दे रहे हैं मगर दूर से मेरा एक निरिक्षन है मैं आप लोगों के साथ सेहर करना चाहता हूं जब-जब महाराश्ट में भाजपा सरकार आती है मराठा को रिजर्वेशन प्राप्त होता है मेरी बात ध्यान से सुनना बाद में ताली लगाना जब-जब महाराश्ट में भाजपा सरकार आती है मराठा रिजर्वेशन प्राप्त होता है और जब जब सरत पवार की सरकार आती है मराठा रिजर्वेशन गायब हो जाता है मैं सोच समझ करें वाक्य बोल रहा हूं 2014 में महराष्ट में मराठा रिजर्वेशन आया सुप्रीम कौट टक ठीक कया किसकी सरकार थी 14 में बताईये जरा अरे जोड से बोलो किसकी सरकार थी भाजपा सरकार थी देवेंद्र फड़नवीस हमारे मुख्यमंत्री थे हमने मराठा रिजर्वेशन देने का काम 20 में सरत्पवार की सरकार आई मराठा रिजर्वेशन गायब हो गया हम आये फिर से हमने अभी भी मराठा रिजर्वेशन देने का काम किया है सरत्पवार की सरकार आएगी तो मराठा रिजर्वेशन फिर से गायब हो जाएगा अब मुझे continue रखना है तो किस की सरकार लानी चाहिए अरे जोर से बोलो किस की लानी चाहिए भाईों बेनों confusion में मत रहिए समाज के हर तपके को न्याई देने का काम कोई एक पार्टी ने किया है तो भारतिय जनता पार्टी ने किया है